नमस्कार, Easy Home Tips में आपका स्वागत है। मैं संतोष चौहान। आज मैं आपके लिए एक ऐसी रोटी की रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। एक अलग तरह की रोटी है ये। ये जो वज़न कम करना चाहते हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद है और जिनको शुगर की शिकायत है उनके लिए भी फ़ायदेमंद है और जिनको हमेशा ही कब्ज़ रहती है और उनको खाना नहीं पचता है, जिसकी वजह से उनका वज़न बढ़ता जा रहा है, क्योंकि खाना नहीं पचेगा तो वो फैट के रूप में जमा होता जाएगा। और जिनको बवासीर की प्रॉब्लम है उनके लिए भी ये रोटी बहुत ही फ़ायदेमंद है। एक रोटी है पर इसके गुण इतने हैं कि मैं अगर वीडियो में बताने लगूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, पर आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा देखना कि इसको रोटी को बनाने का तरीका भी आपको आना चाहिए। प्रॉपर तरीके से बनाएंगे तभी सही बनेगी। ये देखिए, ये मैंने आधा कप गेहूं का आटा लिया है। हम तो घर में ही पिसवाते हैं गेहूं, वही आटा है, तो आधा कप लिया है। आधा कप गेहूं का आटा लेना है और आधा कप लेना है आपने चोकर, यानी कटोरी से अगर नाप रहे हैं तो एक छोटी कटोरी आपने आटा लेना है और एक ही कटोरी आपने चोकर लेना है। मात्रा बराबर रखनी है, आधा आटा और आधा चोकर। तो जो भी वज़न कम करना चाहते हैं उनके लिए ये रोटी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो ये जो चोकर है, चोकर से क्या होता है, देखिए चोकर का मतलब आप जानते होंगे, चोकर को व्हीट ब्रान कहा जाता है और चोकर में बहुत हाई फाइबर होता है। इसमें जो हम सब्जियां वगैरह खाते हैं ना, उसमें केवल चार ग्राम हमें फाइबर मिलता है, जबकि चोकर में तैंतालीस ग्राम फाइबर होता है। आप देखो कितना फाइबर होता है इसके अंदर। और चोकर में सोलह ग्राम प्रोटीन होता है और कार्बो कार्बोहाइड्रेट होता है इसमें तीस ग्राम, और इसमें फ़ैट की मात्रा बहुत कम होती है। चोकर की रोटी बहुत कम कैलोरी वाली होती है। जो भी वज़न कम करना चाहते हैं उनकी कैलोरी भी बहुत कम हो जाएगी और फाइबर की मात्रा बहुत अधिक उनको मिलेगी, जिससे कि उनका जो वज़न है तेज़ी से कम हो सकेगा। क्योंकि जब हम ज़्यादा फाइबर वाली चीज़ें खाते हैं तो हमारा पेट काफ़ी देर तक भरा हुआ रहता है। अब इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नमक। नमक अगर आटे में आप डालते हैं तो आप डाल लेना, नहीं तो स्किप कर देना। अब इसको अच्छी तरह से मिला लेना है। देखिए वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि देखिए इसको रोटी बनाना भी आपको आना चाहिए कि रोटी कैसे बनानी है। अब दोनों को अच्छी तरह से मिला लिया। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसको हम बाइंड करेंगे, डो की तरह बनाएंगे। और डो भी किस तरह से बाइंड करना है वो भी आपको देखना बहुत ज़रूरी है। तो मैं बता रही थी चोकर के बारे में। और जिनको कब्ज़ रहती है ना, तो कब्ज़ वालों के लिए भी ये चोकर बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि फाइबर है इसमें। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसको बाइंड करेंगे और इससे शुगर के जो पेशेंट हैं उनकी शुगर है वो भी कंट्रोल में रहेगी। और सबसे अच्छी बात, इसमें जो कोलेस्ट्रॉल होता है वो बैलेंस में रहेगा।
और चोकर में vitamin B one, B twelve, B six और मैग्नीज, मैग्नीशियम पाया जाता है इसमें चोकर में। तो बहुत ही फ़ायदेमंद है, हम लोग निकाल देते हैं। जो सफ़ेद सफ़ेद रोटियाँ खाना पसंद करते हैं ना तो वो भूल जाइए कि उनको कुछ मिल रहा है, मैदा ही खा रहे हैं वो। तो देखा था पहले गाँव वगैरह में हम लोग खुद मुझे ध्यान है, खुद हम, मैं छोटी सी थी तो मेरी मम्मी मतलब गेहूँ पिसवाया करती थी, हमने कभी बाज़ार का आटा नहीं खाया। और आज तक हमारे घर में वही रूल है कि हम थैली वाला आटा नहीं खाते हैं, हम गेहूँ लेके ही उसको पिसवाते हैं। अब देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं इसको बाइंड कर रही हूँ और बीच बीच में मैं आपको इसके बेनिफिट भी बताती जा रही हूँ। और आजकल तो सबसे अच्छी बात यह है कि जो थैली वाला आटा लेते हैं ना तो वो चोकर मार्केट से मंगा सकते हैं, ऑनलाइन भी मिल रहा है। मैं इसका लिंक दे दूँगी तो आप वहाँ से चोकर मंगवा सकते हैं। तो ज़्यादा महंगा नहीं है, चालीस पचास रुपये का आधा किलो जो चोकर है वो मिल जाएगा। तो जो भी वज़न कम करना चाहते हैं, जिनको कब्ज़ की प्रॉब्लम है, जिनको बवासीर की प्रॉब्लम है, तो सभी लोग ऐसे ही खाएं। अब देखो इसको ढककर रखना बहुत ज़रूरी है, कम से कम इसको आप पंद्रह मिनट ढककर रखे रहने देना, ऐसे ही बाइंड करके और रोटी मत बनाना, क्योंकि जब तक चोकर पूरी तरह नहीं फूले, देखो मैंने इसको पंद्रह मिनट के लिए रखा है, और जब तक ये जो चोकर है पूरी तरह से नहीं फूलेगा ना, तब तक आपको इसका जो फ़ायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि चोकर का पानी में फूलना भी बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मैं बार-बार कह रही हूँ कि वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि मैं चाहती हूँ जो जो आ, मुझे नॉलेज है और जो मैं देना चाहती हूँ आपको नॉलेज, वो नॉलेज आपको देकर मैं चाहती हूँ आपको फ़ायदा हो उससे, यही मेरा मकसद है। नहीं तो वीडियो मैं छोटी भी बना सकती थी। तो इसको अच्छी तरह से मैंने पंद्रह मिनट के लिए जब मैंने रख दिया, उसके बाद भी मैं इसको मसल रही हूँ। अच्छी तरह से मसल लेना, चोकर बहुत अच्छी तरह से फूल गया है। फिर हम इसकी रोटी बनाएंगे। तो आ, अब जैसे देखिए आजकल जो थैलियों वाला आटा आता है ना, उसमें ऊपर का, क्योंकि सबको वाइट रोटी चाहिए, सफ़ेद रोटी और सॉफ्ट रोटी चाहिए, तो वो वाइट जो थैलियों वाला आटा जो मतलब पैक करके देते हैं, वो ऊपर का जो गेहूं का छिलका है ना, वो उसको निकाल देते हैं। देखो कितनी लाल लाल लग रही है। और घर में जो आप आटा गूंदते होगे, आपको देखा होगा आपने, बिल्कुल सफ़ेद सा आटा गूंदता होगा, तो उसमें से चोकर निकला हुआ होता है, गेहूँ के ऊपर का जो छिलका होता है जिसमें सारे गुण हैं वही निकल जाते हैं। तो आप सोचिए कि हम लोग आ, मतलब आप लोग क्या खा रहे हैं, हम लोग तो नहीं खाते हैं थैली वाला आटा, तो क्या खा रहे हो आप, मैदा खा रहे हो जो कि कितना नुकसान करता है। तो अब मैं इसकी रोटी बना रही हूँ। देखिए रोटी जैसे घर में रोटी बनाते हैं वैसे, हाँ इसमें एक चीज़ और है कि ये जो चोकर वाली रोटी है ना, ये सिकने में टाइम लेती है। आप वैसी जो थैली वाले आटे की रोटी बनाओगे ना तो वो बहुत जल्दी सिक जाएगी, मतलब तवे पे ज़्यादा सेक नहीं लेती है, पर चोकर वाली जो रोटी होगी ना वो काफ़ी सेक लेगी। और जो लोग घर में गेहूँ पिसवाते हैं और और भी चोकर इसमें ऐड करना चाहते हैं तो ऑनलाइन मंगा के और भी चोकर ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आधा आटा और आधा चोकर होगा तभी आपका जो वज़न है, वज़न में आपको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि जो फाइबर की मात्रा ज़्यादा होती है तो भूख बहुत देर से लगती है और पेट हमेशा भरा भरा रहता है। भूख ज़्यादा नहीं लगेगी, देर से लगेगी तो खाना भी पेट में कम जाएगा। और अगर खाना पच जाएगा आपको, क्योंकि इसमें फाइबर है और ये पच जाएगा ना, जो भी आप खाओगे पच जाएगा, तो आपका फैट जमा ही नहीं होगा पेट में। अब एक साइड से देखिए रोटी हमने सेक ली, अब मैं इसको गैस पर सेक लूँगी। हमारा, आप जानते होंगे कि जो हमारा फैट है क्यों जमा होता है। हमारा फैट इसलिए जमा होता है क्योंकि जो हमारा खाना है अध पचा रह जाता है। जिनकी पाचन शक्ति तेज़ होती है ना, वो देखना वो कभी भी मोटे नहीं होंगे, जो जिनके खाना पच जाता है। और जो खाना पड़ा पड़ा सड़ता रहता है ना पेट में, उसी से फैट बनता है। तो हमें फाइबर की मात्रा बहुत ज़्यादा चाहिए होती है। जैसे एक पर्सन के लिए दिन में कम से कम पैंतीस से चालीस ग्राम फाइबर चाहिए होता है। तो अगर आप चोकर वाली रोटी खाते हो ना, तो चोकर वाली रोटी और सब्जियों से ही एक दिन का फाइबर आपका पूरा हो जाएगा। तो जो भी मतलब चाहते हैं तो उनको फाइबर की रोटी खानी चाहिए जिसमें ज़्यादा फाइबर हो। तो इस तरह से। और सबसे अच्छी बात है कि अगर थैलों वाला आटा है तो बाज़ार से भी आप मंगा सकते हो। मैंने देखा है ऑनलाइन में, सर्च किया है मैंने, तो ऑनलाइन चोकर मिल रहा है, तो वहाँ मैं लिंक दे दूँगी, तो वहाँ से आप मंगा लेना। तो इस तरह से हम ये रोटी बना लेंगे। और इसमें जो सब्ज़ी वगैरह आप खाएंगे तो नॉर्मल सब्ज़ी जो बनाते हैं उसमें बहुत कम तेल वगैरह में बनाना सब्ज़ी। और रिफाइंड ऑयल अगर घर में यूज़ करते हैं तो रिफाइंड ऑयल ना करें यूज़, सरसों का तेल यूज़ करें। रिफाइंड ऑयल आप जानते हैं रिफाइंड ऑयल भी कितना नुकसान करता है। तो ये देखिए, आप देख रहे हो ये रोटियां कैसी लाल लाल हैं और आपको देखने में हल्का सा ऐसा लगेगा कि ये रोटी टाइट है, पर मैं अभी दिखाऊंगी चारों रोटी जब मैं सेक लूँगी तो मैं दिखाऊंगी कि रोटियां ये टाइट नहीं है। कारण ये है क्योंकि जो हमारा जो चोकर है ना उसको हमने अच्छी तरह से फुला लिया था। हाँ, अगर उसको आप पंद्रह बीस मिनट के लिए आटे को नहीं रखोगे ना तो फिर वो रोटी है ना वो टाइट बनेगी। तो इसको चोकर को अच्छी तरह से फुलाना भी बहुत ज़रूरी है। तो चार रोटी मैंने बनाई है, आधा कप आटा लिया था और आधा कप मैंने चोकर लिया था, तो उसमें चार रोटियां बनी हैं। तो सॉफ्ट बनती है, ऐसा नहीं है कि इसको बड़े बुज़ुर्ग नहीं खा पाएंगे, काफ़ी सॉफ्ट बनती हैं। और घी आपकी मर्ज़ी है, घी आप इसमें लगाना चाहो तो लगा लेना। वैसे जो गाय का घी होता है उससे फैट नहीं बढ़ता है, हल्का हल्का सा घी लगाना चाहो तो लगा लेना, मैंने नहीं लगाया है। ये देखिए, अब मैं रोटी को आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, तो ऐसा नहीं है कि रोटी सॉफ्ट नहीं बनेगी चोकर की वजह से, रोटी सॉफ्ट बनेगी अगर आप चोकर को अच्छी तरह से फुला लोगे। वीडियो आपको हो सकता है वीडियो बोरिंग लगी हो, पर मैंने कोशिश की है कि मैं सारी बातें आपको बता दूं ताकि आप इसका फ़ायदा उठा सकें वीडियो का।
तो देख रहे हो कितनी सॉफ्ट बनी है तो ऐसा मतलब मन में मत सोचना कि इसकी रोटी हार्ड हो जाएगी तो हम कैसे खाएँगे। ये देखिए कितना फाइबर है इसके अंदर, चोकर देख रहे हो आप कितना दिख रहा है इसके अंदर, क्योंकि आधा आटा और आधा हमने चोकर लिया था। तो इसी तरह से बनाइएगा रोटी और खाइएगा। और जिन जिनको भी प्रॉब्लम है, कब्ज़ की प्रॉब्लम है या शुगर पेशेंट हैं घर में या कोलेस्ट्रॉल जिनका मेंटेन नहीं रहता है या बवासीर वगैरह है तो उनको सभी को ये चोकर वाली रोटी खानी चाहिए। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। कोशिश मैंने की है कि वीडियो में सभी बातें बता सकूँ। अगर कुछ रह गया हो तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं कमेंट करके, और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।